दोस्तों मैं हूँ निशान्त और कहानी कैफे में आज आपको सुनाऊंगा एक शॉट स्टोरी दोस्तों आज की कहानी का टाइटिल है पास्टेंस जब अपने घर से वो उसके घर शिफ्ट हो गई तो सब ने उसे पागल समझा खैरत सबको दोनों के माबाब पर भी हुई अब कोई भला अपनी लड़की को किसी पराए घर यूँ ही कैसे रहने दे सकता है और कोई भला किसी लड़की को अपने घर क्यों रखेगा उसकी जिम्मेदारी भला क्यों उठाएगा लेकिन ऐसा हुआ वो उसके घर रहने लगी और अपने घर वैसे ही आती जाती जैसे कोई लड़की अपने माई के आती हो और सिर्फ रहने ही नहीं लगी उसे वहाँ एकदम बहु वाला प्यार और इज़त भी मिली उस पर आये घर में पूरी दुनिया बसाली थी उसने वहाँ और वहाँ सब ने अपनी दुनिया में उसे बहु वाली जगहां भी दे दी लेकिन कुछ था जो हमेशा खटकता था जिस घर की वह बहु बन कर रहती थी उस घर में कोई बेटा तो था ही नहीं वैसे था तो लेकिन अब नहीं था दोनों की शादी होती उससे पहले ही वह गुजर गया और बस तभी से यह उस घर की बिन ब्याही बहु बन रहने लेगी और इस सबसे लेना देना किसी को कुछ नहीं होता लेकिन कौतुहल सबको होता है कि आखिर इस यवस्था का आधार या तर्क या वजह क्या है तो बस एक रोज एक रिष्टदार से जब रहा नहीं गया तो उसने पूछ ही लिया कि आखिर वजह क्या है ऐसे बिना शादी किया यह रहने की और आखिर वो क्यों नहीं किसी से शादी करती और जिन्दगी में आगे बढ़ती जवाब में वो मुस्कुरा कर बोली वजह है महबबत यह सुन खीचते हुए अगला सवाल उस पर दागा गया लेकिन जिसे थी महबबत वो तो है ही नहीं दुनिया में अब फिर यह सब क्यों आस्मान में कुछ ताक्ते हुए वो बोली महबबत का कोई पास्टेंस नहीं होता महबबत जिन्दा रहती है महबबत मर नहीं सकती अजी इनसान क्या ये तो खुदा से डर नहीं सकती